हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। दोस्तों आज की इस video में हम देखने वाले हैं कि google drive se आप folder किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं अपने mobile के स्टोरेज में। दोस्तों यहाँ पर आप फ़ोटो, वीडियो, पीडीएफ ये सब कुछ डाउनलोड करना तो बहुत आसान है। यहाँ पर यदि आप इन पर थ्री लाइन पर क्लिक करते हैं तो आपको डाउनलोड का सीधे ऑप्शन दिख जाता है और आप इसे डाउनलोड करके जहाँ पर भी चाहे वहाँ पर ले जा सकते हैं गैलरी से। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन डायरेक्ट आ रहा है। बट यदि आपको folder download करना होता है यहाँ पर तो आप यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कोई भी आपको डाउनलोड का ऑप्शन यहाँ पे नज़र नहीं आता, केवल और केवल यहाँ पे मूव का ऑप्शन नज़र आता है। केवल आप इसे folder को दूसरे folder मूव कर सकते हैं या फिर कहीं और मूव कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आता है। दोस्तों यदि आप इस video को कंप्लीट देख लेते हो तो यूट्यूब पर आपको दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आप folder को कंप्लीट folder को आप अपने स्टोरेज पर ले जा पाओगे। तो चलिए हम आपका बिना टाइम वेस्ट किए आपको दिखा देते हैं कि आप ये प्रोसेस कैसे कर पाएंगे और बहुत ही आसान प्रोसेस है। दोस्तों यहाँ से तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे, आप ड्राइव के एप्लीकेशन से तो folder बिल्कुल भी डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। इसके लिए आपको आना है क्रोम ब्राउज़र पे। अब चलिए मैं आपको क्रोम ब्राउज़र पे ये चीज़ करके दिखाऊंगा लाइव, ताकि आपको ये बिलीव हो सके और आप भी इसे बहुत आसानी से कर सकें और फ्यूचर में आपको ऐसी प्रॉब्लम ना देखनी पड़े। तो इसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र पे ओपन करना है और क्रोम ब्राउज़र पे ओपन करना है, गूगल पर यहाँ पे सर्च करना है google drive. जैसे आप google drive यहाँ पर लिख कर सर्च कर दोगे तो इस तरह से आपके सामने कुछ लोडिंग लेगा। अगर नेटवर्क फास्ट है तो जल्दी काम हो जाएगा, स्लो है तो थोड़ा टाइम लेगा। तो आप अच्छे नेटवर्क प्लेस में रहोगे तो अच्छे तरीके से जल्दी काम हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर इस तरह से google drive आपके सामने ओपन होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रंट पेज यहाँ पर आ जाता है इस तरह से। यहाँ पर लिखा हुआ है साइन इन google drive, तो यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर इस तरह से आपके सामने मेल आ जाएंगी। यहाँ पर आपको वही मेल को सेलेक्ट करना है जिस मेल से आपने google drive को बनाया है। दोस्तों आपको यहाँ पर वही मेल आईडी को सेलेक्ट करना है जो मेल आईडी से आपने google drive app पर लॉगिन कर रखा है, क्योंकि आपको वहीं के यदि folder चाहिए तो आपको उसी मेल आईडी को यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है। तो दोस्तों हम यहाँ पर अपनी उस मेल आईडी को सेलेक्ट कर लेते हैं जिस मेल आईडी से हमारा google drive बना है। यहाँ पर इस तरह से डायरेक्ट google drive app में भेज देता है। तो आपको एक बार बैक क्लिक करना होता है, यहाँ पे एक बार बैक क्लिक करना होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं google drive हमारा इस तरह से ओपन हो जाता है। क्रोम ब्राउज़र में इसको हम ओपन करेंगे डेस्कटॉप मोड में, डेस्कटॉप साइट पे इसको हम ओपन कर लेंगे। तो अब आपके सामने कुछ इस तरह से आपका google drive open हो जाता है डेस्कटॉप मोड में। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं google drive app में जो हमारी मेल आईडी डली थी, यहाँ पर वही मेल आईडी ये डली हुई है हमारी। तो आपको भी यहाँ पर वहाँ पर जब लॉगिन करने के लिए मैंने बताया था तो यहाँ पर उसी मेल आईडी को आपको वहाँ पे सेलेक्ट करना होता है जो मेल आईडी से आप google drive को बनाए हैं, जिस मेल आईडी से आपने google drive app में लॉगिन कर रखा है। देख सकते हैं यहाँ पर वो मेल आईडी आपको सामने नज़र आ रही है और इसी मेल आईडी पे हमारे वो folder रखे हुए हैं।
तो चलिए हम इस फोल्डर को डाउनलोड करने की प्रोसेस को देख लेते हैं, कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपके सामने पीडीएफ, फ़ोटोज़ बाकी सब कुछ आ जाता है और आपके फोल्डर भी नज़र आ जाते हैं जितने फोल्डर आपने इस आईडी पर बनाए हुए हैं। तो हमें मान लीजिए यहाँ पर पीडीएफ फाइल का एक फोल्डर है, यहाँ पर इस फोल्डर को डाउनलोड करना है तो इसको हम सेलेक्ट करेंगे ऐसे, और सेलेक्ट करने के बाद ऊपर आपको दिख रहा है एक लिंक का ऑप्शन आ रहा है, उसके बाद कॉन्टैक्ट यहाँ पे आ रहा है, डिलीट का ऑप्शन आ रहा है, फिर उसके बाद थ्री लाइन का ऑप्शन आ रहा है। थ्री लाइन पर आपको क्लिक कर देना है, जस्ट यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे और डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। डाउनलोड तो कर लोगे, लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम आती है, ये जिप फाइल होती है और इस जिप फाइल को आपको एक्सट्रैक्ट कैसे करना है चलिए इस वीडियो में ही आपको बता देते हैं ताकि आपको कोई तरह की प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जिप फाइल डाउनलोड हो चुकी है और डाउन होने डाउनलोड होने के बाद आपके सामने इस तरह से पॉपअप आ जाता है। यहाँ पर ओपन कर देंगे और ओपन करने के बाद यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर देंगे। एक्सट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पर लिखेंगे, कुछ भी लिख सकते हो आप, अपने फोल्डर का नाम बता सकते हो और एक्सट्रैक्ट कर दोगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइल हमारी एक्सट्रैक्ट हो हो जाएगी। यहाँ पर उस फोल्डर का नाम आ जाएगा ऊपर और पीडीएफ फाइल ये हमारी ओपन हो गई है। उस फोल्डर में केवल एक ही पीडीएफ था तो यहाँ पर एक ही पीडीएफ आ गया है। अब चाहे आप इंटरनल स्टोरेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं क्या वो कहाँ पर है वो फाइल, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका डॉक्यूमेंट में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं पीडीएफ फाइल यहाँ पर आ चुकी है। ये देखिए यहाँ पर पीडीएफ आपकी डाउनलोड हो जाती है यहाँ पर, और डाउनलोड के ऑप्शन पर भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा, यहाँ पर डायरेक्ट आपको वो पीडीएफ देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर। और देख सकते हैं यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड आपको दिखा रहा है, दो फोल्डर मैंने जस्ट डाउनलोड किए हैं, एक चेक किया था पहले मैंने और दोबारा मैंने आपको दिखाने के लिए दिखाया है। तो इस तरह से आप जो है यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं अपने फोल्डर को google drive से। और मैंने एक्सट्रैक्ट करने की प्रोसेस आपको बता दिया है, एक्सट्रैक्ट कैसे करना है। और यदि आप देखना चाहते हैं कि इंटरनल स्टोरेज में आपका फोल्डर कहाँ पे है तो इंटरनल स्टोरेज में क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको डाउनलोड के ऑप्शन पे आ जाना है। डाउनलोड के ऑप्शन पे आप यहाँ पर आएंगे, देख सकते हैं ओपीपी नाम से एक फोल्डर बनाया था, उसको ओपन कर लेंगे। ये पीडीएफ फाइल का है और यहाँ पर एक फाइल हमारी है यहाँ पे। तो आपको मैंने दिखा दिया किस तरह से आप अपना फोल्डर को डाउनलोड कर सकते हैं google drive से भी बहुत ईजिली, और google drive ऐप से ये पॉसिबल नहीं है। क्रोम ब्राउज़र में आप ओपन करेंगे तभी ये चीज़ कर पाएंगे। धन्यवाद, चैनल विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।